चंद्रयान-3 को लेकर इसरो ने बड़ा अपडेट जारी कर दिया है। इसरो ने 17 अगस्त को दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर चंद्रयान-3 के प्रोपल्शन मॉड्यूल को लैंडर और रोवर से अलग कर दिया। अब प्रोपल्शन मॉड्यूल चंद्रमा की कक्षा में रहकर धरती से आने वाले रेडिएशन का अध्ययन करेगा, जबकि लैंडर रोवर 23 अगस्त को शाम पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर चंद्रमा की सतह पर उतरेगा। यहाँ पर वो 14 दिन तक पानी की खोज सहित अन्य प्रयोग करेंगे। वहीं सेपरेशन के बाद विक्रम लैंडर ने प्रोपल्शन मॉड्यूल से कहा, thanks for the ride mate. ISRO ने बताया कि लैंडर और प्रोपल्शन मॉड्यूल के अलग होने के बाद अब शुक्रवार शाम करीब 4 बजे लैंडर को डी बूस्टिंग के जरिए थोड़ी निचली कक्षा में लाया जाएगा। इससे पहले 16 अगस्त को सुबह करीब 8:30 बजे यान के थ्रस्टर कुछ देर के लिए फायर किए गए थे। इसके बाद चंद्रयान की कक्षा में आ गया। सॉफ्ट लैंडिंग के लिए चंद्रयान-3 को 90 डिग्री घूमना होगा। प्रोपल्शन मॉड्यूल से अलग होने के बाद अब लैंडर को डी बूस्ट किया जाएगा, यानी उसकी रफ्तार को धीमा किया जाएगा। यहां से चंद्रमा की न्यूनतम दूरी 30 किलोमीटर रह जाएगी। सबसे कम दूरी से ही 23 अगस्त को चंद्रयान की सॉफ्ट लैंडिंग की कोशिश की जाएगी, यानी लैंडर को 30 किलोमीटर की ऊंचाई से चंद्रमा की सतह पर लैंड कराने तक की यह प्रक्रिया बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। उसे परिक्रमा करते हुए 90 डिग्री कोण पर चंद्रमा की तरफ चलना शुरू करना होगा। 5 अगस्त को चंद्रमा की कक्षा में यान पहुंच गया था। चंद्रयान ने जब पहली बार चंद्रमा की कक्षा में एंट्री की थी तो उसकी ऑर्बिट एक सौ चौसठ किलोमीटर इंटू अठारह हजार चौहत्तर किलोमीटर थी। ऑर्बिट में प्रवेश करते समय उसके ऑनबोर्ड कैमरों ने चांद की तस्वीरें भी कैप्चर की थी। इसरो ने अपनी वेबसाइट पर एक वीडियो बनाकर उन तस्वीरों को शेयर किया। वहीं मिशन की जानकारी देते हुए इसरो ने एक्स पोस्ट में चंद्रयान के भेजे मैसेज को लिखा था, मैं चंद्रयान-3 हूं, मुझे चांद की ग्रेविटी महसूस हो रही है। इसरो ने यह भी बताया था कि चंद्रयान-3 सफलतापूर्वक चंद्रमा की कक्षा में स्थापित हो गया है। फिलहाल चंद्रयान-3 अपनी सही स्थिति में है। चंद्रयान-3 का लैंडर दोपहर सवा एक बजे प्रोपल्शन से अलग हो गया। अब लैंडर की रफ्तार धीमी की जाएगी और 23 अगस्त को ये चांद पर लैंड करेगा। काम की खबरों के लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स देखते रहने के लिए बने रहिए My Smart Guide पर।